कन्हैया की जय बोलो जय बोलो गोवर्धन की जय बोलो जय बोलो जय बोलो जय बोलो गोवर्धन की जय बोलो जय बोलो जय बोलो गोवर्धन की जय बोलो जय बोलो गिरिराज महाराज की जय बोलो। साथियों नमस्कार। साथियों आनंद से रहें और प्रकृति के साथ सुरक्षित व प्रसन्नचित रहें। साथियों आज जो है प्रकृति पर्यावरण और जलवायु संरक्षण का दिव्य दिवस है, जिसकी आदिकाल से हम सतत रूप से पूजा, प्रार्थना और जनमानस में जागरण के लिए प्रतिवर्ष श्री गोवर्धन जी की पूजा किया करते हैं। सामने देखिए, ये आँगन में श्री गिरिराज जी की, गोवर्धन जी की स्थापना हुई है। ये प्रतिवर्ष दीपावली के सेकंड डे परवा के दिन ये पावन पूजा का विधान है। गोवर्धन जी की पूजा के साथ विधि विधान से अन्नकूट छप्पन प्रकार के भोगों का व्यंजन भी पूजा और प्रार्थना में निवेदित किया जाता है। आज के इस पावन त्योहार के प्रसंग की घटना द्वापर काल में भगवान कृष्ण जी के समय काल की है। भगवान कृष्ण अपने बाल्यावस्था में थे। उस समय एक दिन, आज ही के दिन, परंपरा अनुसार देवराज इंद्र के लिए छप्पन प्रकार के व्यंजन तैयार हो रहे थे पूरे ब्रज में और घर घर जो है वो व्यंजन एकत्रित किए जा रहे थे। तो भगवान कृष्ण ने अपनी माता यशोदा जी से पूछा कि ये किस उपलक्ष्य में हो रहा है। तो माता जी ने उत्तर दिया कि ये देवराज इंद्र को चौथ जा रही है और प्रतिवर्ष उनको ये भोग लगता है और ये एक चौथ के रूप में है। अगर हम उनको ये व्यंजन और ये भोग सामग्री उपलब्ध नहीं कराते हैं तो वो हम लोगों का अनिष्ट कर देते हैं। और भगवान को ये समझ में आया कि देवराज इंद्र में अहंकार और घमंड हो गया है और उस अहंकार और घमंड को तोड़ने के लिए भगवान ने एक ये उदाहरण दिया जो आदिकाल से प्रतिवर्ष इस दिन हमको प्रेरणात्मक रूप से प्रकृति, पर्यावरण और संरक्षण के लिए हमेशा याद आता है।
भगवान ने जहाँ रावण का गर्व और घमंड और अभिमान को दूर किया, वहीं देवताओं के देवराज इंद्र के घमंड को भी दूर किया। तो भगवान किसी का घमंड और अहंकार को रहने नहीं देते हैं। भगवान कृष्ण ने ये ऐलान करा दिया, ढिंढोरा पिटवा दिया कि इस वर्ष कोई भी इंद्र को भोग सामग्री और चौथ प्रदान नहीं करेंगे, जबकि इस बार प्रकृति की पूजा होगी। और प्रकृति के लिए उन्होंने गोवर्धन जी की पूजा का संकल्प लिया कि आज से इंद्र की पूजा न होकर गोवर्धन जी की पूजा होगी, क्योंकि प्रकृति संरक्षण में पहाड़ों का बहुत बड़ा स्थान है। अगर जलवायु को कोई भी चीज़ स्थिरता प्रदान करती है, जलवायु जो परिवर्तन का बहुत बड़ा अभियान इस समय चल रहा है और दुनिया के सामने सबसे विकराल समस्या अगर कोई आना है, आ रही है तो वो जलवायु परिवर्तन की आ रही है, जिसमें अभी दो नवंबर को ग्लासगो स्कॉटलैंड में समस्त विश्वव्यापी एक सम्मेलन हुआ जलवायु परिवर्तन की रक्षा के लिए, जिसमें हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी भी वहाँ पहुँचे और उन्होंने जलवायु परिवर्तन के ऊपर वैदिक काल की जो महान विचारधाराएँ थीं, उनको उस मान विश्व पटल पर रखा कि उनके द्वारा ही जलवायु परिवर्तन से लड़ा जा सकता है। जो वैदिक परंपराएँ हैं, जो सनातन परंपराएँ हैं, उनके द्वारा ही लड़ा जा सकता है। लेकिन मैंने उस सम्मेलन के विशेष तथ्यों को देखा तो जो सम्मेलन में विषय उठाए गए वो कृत्रिम जलवायु परिवर्तन के ऊपर हैं और कृत्रिमता को महत्व दिया गया है। जबकि जलवायु परिवर्तन को अगर रोकना है दुनिया को तो जो हमारे मूल प्राकृतिक संसाधन हैं, मूल रूप से अगर जब पर्वत और पहाड़ों की अगर रक्षा हमने नहीं की तो ना तो हमारा मानसून व्यवस्थित होगा, ना ही हमारी बारिश समय से होगी और ना ही जलवायु परिवर्तन समय से होगा, क्योंकि पहाड़ों का और पर्वतों का इन सब में महान योगदान है। और भगवान श्री कृष्ण जी ने बाल्यावस्था में ही समस्त जनता को इस बात से तब आगाह किया था द्वापर काल से, और आज वो यथार्थ रूप में चरितार्थ हो, होता दिखाई दे रहा है। यदि जलवायु परिवर्तन को नहीं रोका गया और इसी तरह से जलवायु परिवर्तन दुनिया में होता रहा तो एक दिन महान प्रलय की समस्या पूरी समस्त दुनिया के सामने आएगी, जिसमें समस्त नागरिकों को, चाहे वो छोटा हो, बच्चा हो, वृद्ध हो, सबको उस समस्या का सामना करना पड़ेगा अगर दुनिया जागरूक नहीं हुई।
तो ये जागरूकता का ही सबसे बड़ा त्यौहार है प्रकृति का, और दुनिया के अन्य समाज के लोगों को, भारतीयों की इस महान व्यवस्था को, महान पूजा को, महान संकल्प को, जो प्रकृति, पर्यावरण और जलवायु के संरक्षण के लिए अटूट और अटल और अक्षुण्ण है, सदियों से अक्षुण्ण चली आ रही है, उसकी रक्षा करना, उसकी रक्षा के लिए ये उदाहरण जन जन में फैलाना पड़ेगा। तब समझ लीजिए कि आप दुनिया का आगे चल के जलवायु परिवर्तन से संरक्षण और संवर्धन हो सकेगा। जहाँ पर्वतों और पहाड़ों के संरक्षण में श्री गोवर्धन जी, गिरिराज जी का उदाहरण हम लोगों के सामने प्रेरणा के रूप में है, वहीं एक शब्द का मैं उपयोग और कर रहा हूँ जो एक वैदिक शब्द है, जिसका आदिकाल से हम उपयोग करते आए हैं और उसको हमने गोबर नहीं कहा, हमने ईंधन, गाय के जो उपले बनते हैं उसको हमने आदिकाल में ही ई और धन, जो प्राय आज जो शब्द बहुचर्चित है, इकोलॉजी, इको फ्रेंडली जो शब्द है, इको गार्डनिंग आदि शब्द प्रकृति के रूप में, ई इको के रूप में हम उसको आगे लगा के और प्रकृति को के मूल्य को दर्शाना चाहते हैं। वो मूल्य गांव-गांव में अगर आप गाय के उपले का का संबोधन करेंगे तो गांव की जो महिलाएं हैं या जो बुजुर्ग लोग हैं वो ईंधन का ईंधन के रूप में उच्चारित करते हैं, संबोधन करते हैं। कोई ये नहीं कहता कि जाओ कंडे उठा लाओ, ये कोई नहीं कहेगा, ये कहेगा कि ईंधन, धन से मतलब एक रिचेस्ट चीज़ का उद्धरण सामने रखा गया। तो सामने देखिए, गाय को भी आज बहुत महत्व दिया जाता है, क्योंकि गाय में इतने गुण हैं, इतने महानता है कि हमने उसको मातृ स्वरूप में, माँ के स्वरूप में अपने जीवन में ढाला है। और आज जो प्राकृतिक में जो गैसों का उत्सर्जन हो रहा है, दूषित गैसों का उत्सर्जन, उसको दुनिया में अगर कोई भी समाप्त या कोई उपाय है, प्राकृतिक कोई उपाय है, तो वो गाय काउडंग और गौमूत्र के द्वारा ही वो सारगर्भित हो सकता है। ये आज वैज्ञानिकें जो रिसर्च हो रही हैं उसके द्वारा भी ये पूरी तरह से स्पष्ट हो रहा है। हमारे वैदिक काल में, वैदिक काल से लेके आज तक हमारे ऋषियों और मुनियों ने गाय के एक एक चीज़ का परीक्षण किया। एक गाय के गौ दूध का, गौमूत्र का, गौ काउ गोबर का, सबका उन्होंने मूल्यांकन करने के बाद ये पाया कि ये अमृत तुल्य है। इसकी गाय की, गाय माँ को माँ की संज्ञा दी गई और गाय को ये कहा गया कि ये अमृत तुल्य इसकी चीज़ें हैं, इसीलिए गौधन का उच्चारण किया गया है।
इसमें कोई आ, किसी को वो नहीं है, ये तो जीव है, गाय तो जीव है। एक बहुत बड़े हमारे जस्टिस साहब ने ये कहा कि गाय माता कैसे हो सकती है। माँ, मैं मानता हूँ उनकी बात को कि हाँ गाय माता नहीं हो सकती, गाय तो वास्तव में एक जानवर है, लेकिन अगर उसमें इतनी दिव्यता है, इतनी गुणवत्ता है, तो हम और माँ तुल्य के रूप में हमको वो अमरतत्व प्रदान कर रही है, तो ऐसे जानवर को अगर हम गौ माँ से संबोधन करते हैं तो क्या गलत है। मेरा संदेश अगर जस्टिस साहब के पास भी पहुंच जाए तो बहुत अच्छा रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। और प्रकृति, पर्यावरण और जलवायु से सभी लोग जुड़े रहें और इसी तरह जिस तरह ये पहाड़ हरा भरा दिखाई दे रहा है, पहाड़ों को हरा भरा रखें, इनको नंगा ना होने दें, इनको खाली ना होने दें, इनको ऊसर ना होने दें, तभी हम सब मानव जीवन और प्राणियों का जीवन जीवन आगे चल के बहुत ही सारगर्भित और बहुत अच्छा हो सकेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank.